Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, आज हम सीआरपीएफ ट्रेड्समैन में जो जॉब नोटिफिकेशन निकला है, ड्राइवर, मैकेनिक्स और बहुत सारे पोस्टों पे निकला है, तो इस पे जो हम टेस्ट सीरीज का श्रृंखला स्टार्ट किए हुए हैं, तो टेस्ट सीरीज के श्रृंखला में आज हम करंट अफेयर, करंट अफेयर का क्लास नंबर फाइव डिस्कस करने वाले हैं। क्योंकि देखिए क्लास नंबर वन से फोर तक जितना भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर है हम डिस्कस कर चुके हैं, और जो एग्जाम में आएगा ना, आपके एग्जाम में यही क्वेश्चन देखने को आपको मिल जाएगा। तो क्या करना है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और क्लास को शेयर कर दीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए ये आपका सिलेबस है, general intelligence and reasoning 25 question आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद देखिए general knowledge and general awareness 25 question देखने को मिल जाएगा। उसके बाद देखिए मैथमेटिक्स से नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने पूछे जाएंगे, 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और इंग्लिश और हिंदी, देखिए इंग्लिश और हिंदी का दो सेक्शन रहेगा, लेकिन आपको एक सेक्शन करना है। यदि आपको जनरल इंग्लिश सही लगे, मतलब अच्छा प्रैक्टिस सही हो, तो आप लोग जनरल इंग्लिश कीजिएगा, और यदि आपको जनरल हिंदी का प्रैक्टिस सही हो तो आप लोग जनरल हिंदी कीजिएगा। तो आपको बता दें आप लोग जनरल हिंदी कीजिएगा, क्योंकि जनरल हिंदी से 25 क्वेश्चन में से आप 20 से 25 क्वेश्चन सही करके ही आइएगा। प्ले लिस्ट बना हुआ है जनरल हिंदी का, आप लोग चैनल से तैयारी कर सकते हैं। तो देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन बहुत वीवीआई क्वेश्चन है, क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं। क्वेश्चन है, कौन सा राज्य क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाई कोर्ट बना है? तो देखिए कौन सा राज्य पूछा है, मतलब कौन सा जो ऐसा जो कौन सा राज्य है भारत का जो क्या किया है, जो मतलब हाई कोर्ट का जो फैसला है वो अपना क्षेत्रीय भाषा में देगा। तो क्षेत्रीय भाषा मीन्स मतलब क्षेत्रीय जो वहाँ का रीजनल लैंग्वेज है उसमें देगा। तो केरला, देखिए केरला हाई कोर्ट, देखिए केरल हाई कोर्ट जो है वो मतलब जो मतलब निर्णय है वो क्षेत्रीय भाषा में प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट बन गया है। उसके बाद देखिए इसके बारे में देख लेते हैं और जो भी महत्वपूर्ण जानकारी है केरला से हम आपको बता देंगे। देखिए केरल हाईकोर्ट ने अपने हाल ही के दो फैसले को मलयालम में प्रकाशित किया है। तो कौन सी क्षेत्रीय भाषा में? तो मलयालम भाषा में वो क्या किया है, प्रकाशित किया है, ये आप याद रखिएगा। उसके बाद देखिए केरल हाईकोर्ट अपने फैसलों को क्षेत्रीय भाषा में प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट बन गया है। तो ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन वीवीआई था। उसके बाद देखिए सॉरी, देखिए क्या है, चीफ जस्टिस एस मणिकुमार और जस्टिस सा, साजी पी चाली की एक पीठ द्वारा पारित निर्णय मलयालम में हाई कोर्ट की वेबसाइट पर क्या किया गया है, तो उपलब्ध कराया गया है। तो ये भी आप याद रखिएगा। तो थोड़ा सा हम केरला के बारे में बता देते हैं, क्योंकि केरला से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, केरला से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए केरला, केरला, केरला का जो आपको क्वेश्चन पूछ देगा, लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है, तो ट्वेंटी, ये याद रखिएगा, वीवीआई क्वेश्चन है। क्वेश्चन यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। हर एक स्टेट का आप लोकसभा की सीटों की संख्या याद रखिएगा और राज्यसभा सीटों की संख्या आपको याद रखना है।
तो केरल राज्य की जो लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? ट्वेंटी। केरला के सीएम कौन है? तो केरल के सीएम है पिनरई विजयन, ये याद रखना है। और राज्यपाल, राज्यपाल मीन्स गवर्नर कौन है? तो आरिफ मोहम्मद खान जी जो है केरला के गवर्नर है, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद देखिए केरला के जो महत्वपूर्ण नेशनल पार्क है, राष्ट्रीय उद्यान है, क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने को मिल जाता है। तो देखिए Silent Valley National Park, Silent Valley National Park कहाँ पे है? केरला में है। पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? तो आपको केरला में है। उसके बाद देखिए एराविकुलम नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो केरल में है। ये जो बता दिए हैं नेशनल पार्क महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यहाँ से आपको देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी क्वेश्चन है। क्वेश्चन है अमेरिका का कौन सा शहर जाति के आधार पर भेदभाव को स्पष्ट रूप से प्रतिबंधित करने वाला देश का जो अमेरिका का पहला शहर बन गया है? तो उस शहर का क्या नाम है? देखिए सिएटल, ये याद रखिए। कौ, कौन सा शहर का नाम है? तो सिएटल, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन यहाँ से वीवीआई है, यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। देखिए सिएटल अमेरिका का पहला ऐसा शहर बना है जहां जातिगत भेदभाव जो है वहां पे गैर कानूनी हो गया है, मतलब वहां पे जो जातिगत भेदभाव है वहां पे पूर्ण मतलब पूर्ण रूप से प्रतिबंधित कर दिया गया है, ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए सिक्स वन से जो पारित किया गया था एक अध्यादेश, उसमें, उसमें कहा गया था कि जाति आधारित भेदभाव राष्ट्रीय और धार्मिक सीमाओं का अतिक्रमण करते हैं और ऐसे कानून के बिना उन लोगों को सुरक्षा नहीं दी जा सकेगी जो जातिगत भेदभाव का सामना करते हैं। तो आप लोग जानते होंगे मतलब जातिगत जो भेदभाव किया जाता है कितना मतलब जो महत्वपूर्ण कृतियाँ है समाज में, बहुत ही महत्वपूर्ण मतलब जो मतलब कृतियाँ है, ये याद रखिएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए समाज में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या है? वीवीआई क्वेश्चन है, सब जितना भी क्वेश्चन बता रहे हैं ना सब वीवीआई क्वेश्चन है। क्वेश्चन यहीं से क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। क्वेश्चन है यूनिसेफ के अनुसार क्या है? यूनिसेफ के अनुसार कुपोषण से पीड़ित गर्भवती महिलाओं की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? देखिए यूनिसेफ, यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या होगा आपको पता रहना चाहिए, United Nations International Children's Emergency Fund. क्या है? United Nations International Children's Emergency Fund, ये याद रखिएगा। समझ गए यूनिसेफ। तो यूनिसेफ की स्थापना कब किया गया था? 1946 में किया गया था। यूनिसेफ का जो स्थापना किया गया था 1946 में किया गया था, उसका फुल फॉर्म बता दिए। एक क्वेश्चन आपसे पूछ देगा यूनिसेफ का हेडक्वार्टर तो कहाँ पे है? न्यू यॉर्क में है, ये याद रखिए। क्वेश्चन भी भी आई है। तो क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था यूनिसेफ के अनुसार कुपोषण से पीड़ित गर्भवती महिलाओं की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? देखिए मतलब जो यूनिसेफ के अनुसार जो कुपोषण से शिकार जो गर्भवती महिला है उसमें 25 परसेंटेज, देखिए 25 परसेंटेज की क्या हुई है, मतलब वृद्धि हुई है, वृद्धि देखने को मिली है, ये याद रखिएगा।
तो देख लेते हैं क्या है। देखिए संयुक्त राष्ट्र एजेंसी यूनिसेफ के अनुसार संकटग्रस्त देशों में रहने वाली जो माताएं हैं उनमें 25% जो कुपोषण की समस्या अधिक मतलब वृद्धि हुई है। उसके बाद देखिए क्या है, अंदर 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 नरिश्ड एंड ओवरलुक्ड के टाइटल से जारी रिपोर्ट के मुताबिक, मतलब जो जारी रिपोर्ट किया गया था उसके जो मुताबिक है, गर्भवती और ब्रेस्ट फीडिंग कराने वाले जो किशोरी और महिलाओं में कुपोषण की जो संख्या है 5.5 मिलियन से, देखिए 5.5 मिलियन से 6.9 मिलियन पर पहुंच गई है। तो ये भी आंकड़ा याद रखिएगा, 5.5 मिलियन से कितनी बढ़ी है, 6.9 मिलियन बढ़ी है, मतलब कि 25% की क्या हुई है, 25% की वृद्धि हुई है गर्भवती महिलाओं में कुपोषण की शिकार होने में। और किन के द्वारा रिपोर्ट जारी किया गया है, तो यूनिसेफ की जो एक संस्था है अंदर अंडर नरिश्ड एंड ओवरलुक्ड के द्वारा। तो ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन जो यहाँ से क्वेश्चन देखने को आपको मिल जाता है। तो यूनिसेफ के बारे में आपको बता दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पूर्वोत्तर में पहला संपीड़ित बायोगैस बायोगैस संयंत्र किस राज्य में बनाया गया है? तो देखिए क्वेश्चन भी भी आई है, क्वेश्चन जो है यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। पूर्वोत्तर में पहला संपीड़ित बायोगैस बायोगैस संयंत्र जो है आपका कहाँ पे बनाया गया है, असम राज्य में बनाया गया है। मतलब कहाँ पे, असम राज्य में बनाया गया है, ये याद रखिएगा, असम राज्य में बनाया गया है। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। देखिए असम के मुख्यमंत्री कौन है, हेमंत बिस्वा शर्मा जी हैं, ने असम के कामरूप जिले के सोनापुर में पूर्वोत्तर भारत की पहली संपीड़ित बायोगैस संयंत्र परियोजना का उद्घाटन किया है। और जो मतलब पहला जो पूर्वोत्तर राज्य में जो पहला संपीड़ित बायोगैस संयंत्र जो है स्थापना किया गया है असम में। उसके बाद देखिए क्या है, इस संयंत्र की उत्पादन क्षमता पाँच टन प्रतिदिन कंप्रेस्ड बायोगैस होगी, जो कच्चे माल जैसे क्या, कच्चे माल जैसे गोबर हो गया, उसके बाद नगर पालिका जो ठोस अपशिष्ट है उससे उत्पादित मतलब क्या किया जाएगा, उससे उत्पादित किया जाएगा। तो ये याद रखिएगा, क्वेश्चन जो है भी भी आई है। तो थोड़ा सा हम असम के बारे में देख लेते हैं, क्योंकि देखिए असम से क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाता है, तो असम के बारे में आपको जानना जरूरी है। देखिए असम, असम का जो ए, मतलब सीएम कौन है, हेमंत बिस्वा शर्मा जी है, और गवर्नर कौन है, तो देखिए असम के गवर्नर है जीसी कटारिया। जीसी कटारिया जी जो है हाल ही में मतलब असम के गवर्नर बने हैं। तो ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। उसके बाद आपसे क्वेश्चन जो पूछा जाता है, बहुत वीवीआई क्वेश्चन रहता है, असम, असम जो है सात राज्यों के साथ, सात राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन भी भी आई है। असम जो है सात राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। क्वेश्चन पूछ देगा असम कितने राज्यों के साथ, साथ सीमा साझा करता है, ऑप्शन ए में फाइव, ऑप्शन बी में सिक्स, ऑप्शन सी में सेवन, ऑप्शन डी में एट। तो आपको पता रहना चाहिए, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, मतलब सेवन, सेवन राज्यों के साथ जो है असम सीमा साझा करता है। कौन कौन सा राज्य है आप नोट कर लीजिए।
मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और वेस्ट बंगाल। कौन कौन है नोट कर लीजिए, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और वेस्ट बंगाल। सात राज्यों के साथ जो असम है वो सीमा साझा करता है। उसके बाद देखिए असम के जो महत्वपूर्ण जो नेशनल पार्क है जो आपसे क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, आप लोग नोट कर लीजिए। देखिए जो असम के जो नेशनल पार्क है वो स्टेट लेवल एग्जाम हो या सेंट्रल लेवल एग्जाम हो, क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, तो आपको पता रहना चाहिए। असम के जो महत्वपूर्ण नेशनल पार्क है, काजीरंगा नेशनल पार्क है, नेमरी नेशनल पार्क है, मानस नेशनल पार्क है, डिब्रू सैखोवा है, देहिंग पटकाई है, रायमोना नेशनल पार्क है, राजीव गांधी ओरंग नेशनल पार्क है। तो ये आप लोग नोट कर लीजिएगा, क्वेश्चन जो है ना यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, भारतीय मुक्केबाजी टीम के नए विदेश सचिव कोच कौन बने हैं? तो देखिए भारतीय मुक्केबाजी जो टीम के नए विदेश सचिव जो कोच बने हैं दिमित्री दिमित्रुक बने हैं। तो ये याद रखिएगा, क्वेश्चन स्पोर्ट्स से क्वेश्चन देखिए क्या लिखिए, देखिए स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स से क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाता है, तो ये याद रखिएगा। दिमित्री दिमित्रुक जो है को भारतीय मुक्केबाजी टीम का नया विदेशी कोच नियुक्त किया गया है। उनके बारे में बता दें, देखिए जो दिमित्री दिमित्रुक जो है अगले दो साल तक पुरुष और महिला टीम के विदेशी कोच होंगे। विदे जो मेल और फीमेल जो टीम है उनके विदेशी कोच कौन होंगे, कौन होंगे? तो दिमित्री दिमित्रुक, मतलब दो, दो साल ज़्यादा तक होंगे, दो साल 2023 में बने 2025 तक होंगे। उसके बाद देखिए उन्होंने उल्लेखनीय मुक्केबाजी जैसे जो 2015 और 2017 में कई विश्व चैंपियन रजत पदक और 2019 यूरोपीय खेलों में ग्रेनेवल्स को कांस्य पदक भी दिलाया है। कौन? तो दिमित्री दिमित्रुक। इसलिए इन्हें भारतीय मुक्केबाजी जो टीम है पुरुष और महिला टीम के विदेशी कोच के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है अगले दो साल के लिए। तो ये भी नोट रख लीजिएगा, क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखिए, क्वेश्चन बीबीआई क्वेश्चन है। क्वेश्चन है मदर मिल्क बैंक किस राज्य सरकार ने स्थापित किया है? देखिए मदर मिल्क बैंक जो है उत्तराखंड राज्य सरकार के द्वारा मतलब क्या किया गया है, मतलब इसको आ, मतलब शुरुआत की गया है, मतलब इसका स्थापना किया गया है। मदर मिल्क बैंक की जो स्थापना किया गया है उत्तराखंड राज्य सरकार के द्वारा किया गया है। तो इसके बारे में देख लेते हैं। क्वेश्चन भी, भी आए क्वेश्चन है, आंसर है उत्तराखंड के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत ने इमर्जिंग लीडर्स ऑफ गढ़वाल कार्यक्रम में राज्य में अनाथ बच्चों के लिए देश का पहला सरकारी मदर मिल्क बैंक बनाने की घोषणा की है। मतलब जिसमें जो जब बच्चों की मृत्यु मतलब जन्म होता है उस समय यदि माताओं की मृत्यु हो जाती है तो उन बच्चों के लिए जो मदर मिल्क बैंक है उसकी मतलब क्या किया गया है, इनका मतलब स्थापना किया गया, मदर मिल्क बैंक की स्थापना किया गया है, ये याद रखिएगा। इसमें क्या है, देखिए इसमें जो स्वास्थ्य मंत्री धन सिंह रावत जी जो है उन्होंने कहा है कि योजना के तहत स्तनपान कराने वाली महिलाएं इस बैंक में दूध को क्या कर सकती है, दान कर सकेगी। और इन जो दूध जो दान किया जाएगा महिलाओं के द्वारा, उसमें इस दुग्ध बैंक के माध्यम से उन नवजात शिशुओं को दूध उपलब्ध कराया जाएगा जिनकी माता की प्रसव के दौरान मृत्यु हो जाती है। तो ये भी वहाँ की जो राज्य सरकार के द्वारा जो मतलब ये मदर मिल्क बैंक स्थापना किया गया एक महत्वपूर्ण मतलब ये जो पहल है, एक महत्वपूर्ण पहल है। तो ये याद रखिएगा, इसका जो मदर मिल्क बैंक की स्थापना किस राज्य सरकार द्वारा किया गया है, तो उत्तराखंड राज्य सरकार के द्वारा किया गया है, ये याद रखिएगा। तो थोड़ा सा हम उत्तराखंड राज्य के बारे में देख लेते हैं। देखिए उत्तराखंड जो राज्य है उसके सीएम कौन है, तो पुष्कर सिंह धामी। पुष्कर सिंह धामी जो है उत्तराखंड राज्य, उत्तराखंड राज्य के सीएम है। और गवर्नर कौन है, गुरमीत सिंह है। तो ये भी याद रखिएगा। उसके बाद देखिए फूलों की घाटी, क्वेश्चन पूछ देता है, फूलों की घाटी कहाँ पे है बताइए। फूलों की घाटी जो है उत्तराखंड में है, याद रखिएगा। जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ पे है, तो उत्तराखंड में है। गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है, तो उत्तराखंड में है। क्वेश्चन उत्तराखंड से इस तरह इतना क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप लोग नोट रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एशियाई एशियाई शतरंज महासंघ ने इस वर्ष का मतलब 2023 का, 2023 का देखिए यहाँ पे देखिए क्या है, देखिए एशियाई शतरंज महासंघ ने वर्ष 2023 का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी, जो सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी जो है किसे चुना है, तो डी गुकेश को। भारतीय ग्रैंड मास्टर कौन है, डी गुकेश। डी गुकेश को जो मतलब एशियाई जो एशियाई शतरंज महासंघ है वो सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के रूप में 2023 में उन्हें चुना है। देखिए इनको डी गुकेश के बारे में। और आपको बता दें क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, डी गुकेश का संबंध किन राज्य से है, मतलब किन राज्य से है, तो चेन्नई से है, ये याद रखिएगा। मतलब जो डी गुकेश का जो संबंध है चेन्नई से है, कहाँ से है, चेन्नई से है, ये याद रखिएगा, समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है यूपी सरकार में, यूपी सरकार में, यूपी सरकार ने फाइनेंस ईयर 2023-24 के लिए बजट पेश किया है, जिसमें बजट की जो ए, मतलब ए, बजट की जो राशि है कितनी है, तो देखिए लगभग सात लाख करोड़, लगभग सात लाख करोड़ रुपए की बजट जो है फाइनेंस ईयर 2023-24 में यूपी सरकार के द्वारा क्या किया गया है, यूपी सरकार के द्वारा मतलब, मतलब पेश किया गया है, ये याद रखिएगा। देखिए यूपी विधानसभा में फाइनेंशियल ईयर 2023-24 का बजट पेश हो चुका है। सरकार ने इस बजट को लगभग सात लाख करोड़ रुपए का बताया है, जो अब तक का सबसे बड़ा बजट है, जो अब तक की सबसे बड़ा बजट है। और जो बजट है, जो यूपी सरकार के द्वारा जो बजट 2023-24 पेश किया गया है, लगातार लगातार जो सत, सातवीं बार जो यूपी के वित्त मंत्री, देखिए वित्त मंत्री सुरेश खन्ना ने लगातार सातवीं बार बजट जो है पेश किया है। कौन पेश किया है, तो जो सुरेश खन्ना के द्वारा सातवीं बार लगातार बजट जो है यूपी का पेश किया गया है। तो ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन भी भी आई था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है क्वेश्चन, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा और बता दें यूपी के बारे में। यूपी के सीएम तो आप लोग जानते होंगे, गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल है। उसके बाद देखिए Pilibhit tiger reserve, Pilibhit tiger reserve कहाँ पे है? यूपी में है। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य यूपी में है। दुधवा नेशनल पार्क कहाँ पे है? यूपी में है। राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य कहाँ पे है? तो यूपी में है। तो ये सब क्वेश्चन जो है ना यहाँ से वीवीआई क्वेश्चन है, क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो कि आज का वीवीआई क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत डब्ल्यू ट्वेंटी, डब्ल्यू ट्वेंटी मतलब समझ ना, वोमेन ट्वेंटी मतलब महिलाओं के लिए जो ट्वेंटी सम्मेलन की जो पहली बैठक किस शहर में, किस शहर में आयोजित किया गया है? तो किस शहर में आयोजित किया गया है? महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजी नगर औरंगाबाद में क्या किया गया है? शुरू की गई है। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन वीवीआई है। देखिए यहाँ वीवीआई लिख दिए, very very important question, question यहाँ से देखने को मिल जाएगा, तो आप लोग सही से क्वेश्चन पढ़े रहिएगा, समझ गए होंगे। तो क्या है, भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के दौरान दुनिया भर में महिलाओं की स्थिति और दशा में सुधार पर चर्चा करने के लिए वोमेन ट्वेंटी मतलब W twenty inception meeting Maharashtra के छत्रपति संभाजी नगर औरंगाबाद में शुरू की गई है, ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए छत्रपति संभाजी नगर में चल रही बैठक डब्ल्यू ट्वेंटी मतलब वोमेन ट्वेंटी का जो मुख्य विषय क्या था, मुख्य विषय भी आपसे क्वेश्चन पूछ देगा, क्या है? महिलाओं के नेतृत्व वाले विकास के लिए लैंगिक समानता, समानता और गरिमा की खोज है। क्या, क्या विषय है इसका विषय याद रख लीजिएगा, महिलाओं के नेतृत्व वा, नेतृत्व वाले विकास के लिए लैंगिक समानता, समानता और गरिमा की खोज है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो जी ट्वेंटी की जो बैठक है बहुत सारे एग्जाम में, जैसे में आप लोग अभी एम टी एस का पेपर भी चल रहा है, उसके बाद डी आर डी ओ का भी पेपर हुआ है, तो उसमें जी ट्वेंटी से क्वेश्चन पूछे गए हैं और स्पोर्ट्स से भी क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये याद रखिएगा, क्वेश्चन यहाँ से पूछे आपसे भी जो C R P F tradesman में आपका पेपर में एक क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा जी के जी एस में। और आपको बता दें जो महत्वपूर्ण जो, अ, मतलब जो शब्द, अ, अ, मतलब ट्रॉफी, महत्वपूर्ण ट्रॉफी जो कौन सा खेल से संबंधित है, क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, तो इस पर भी हम सेपरेट वीडियो आपके लिए ला देंगे। नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या है, किस देश में 25 वर्षों में पहली बार महिलाओं के लिए सैन्य सेवाओं की शुरुआत की गई है? तो कौन सा देश है बताइए? कोलंबिया में। कोलंबिया में 25 वर्षों के बाद महिलाओं के लिए सैन्य सेवाओं की क्या की गई है, शुरुआत की गई है। तो ये क्वेश्चन भी, भी आई है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये जो महिलाओं में जो मतलब जो महत्वपूर्ण घटना होती है, क्वेश्चन आता है, जो महत्वपूर्ण जो मतलब क्वेश्चन रहती है, कोई भी देश हो गया या राज्य हो गया, तो क्वेश्चन वहाँ से बनते हैं। तो क्वेश्चन क्या, आंसर क्या है?
कोलंबिया ने 25 वर्षों में पहली बार महिलाओं के लिए सैन्य सेवा खोली है। याद रखिएगा, कोलंबिया की सेना में बारह सौ छियानवे मतलब बारह सौ छियानवे महिलाओं को शामिल किया गया है। कितना महिलाओं को? बारह सौ छियानवे महिलाओं को शामिल किया गया है। लगभग वन परसेंटेज महिलाएं हैं जो अब तक सैन्य विश्वविद्यालय में भाग लेने या प्रशासनिक नौकरियों के लिए आवेदन करने के बाद इसमें शामिल हुई थी। कितना हुई है? तो बारह सौ छियानवे महिलाओं को शामिल किया गया है। और 25 वर्षों में पहली बार जो महिलाओं के लिए जो सैन्य सेवाओं की शुरुआत की गई है कोलंबिया में की गई है, ये याद रखिएगा। दोस्तों थोड़ा, थोड़ा सा हम कोलंबिया के बारे में देख लेते हैं। देखिए कोलंबिया की कैपिटल, कोलंबिया की कैपिटल क्या कहाँ पे है? बोगोटा में है, ये याद रखिए। कहाँ पे है? देखिए बोगोटा। कोलंबिया की कैपिटल कहाँ पे है? बोगोटा में है, याद रखिएगा। मुद्रा क्या है? कोलंबियाई, कोलंबियाई पेसो, कोलंबियाई पेसो जो है कोलंबिया के क्या है? मुद्रा है, ये भी याद रखना है। और आपको बता दें जो कोलंबिया है दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप में स्थित एक देश है। दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप में स्थित एक देश क्या है? कोलंबिया है। और कोलंबिया का जो कैपिटल आपको बता दिए, राजधानी बता दिए, बोगोटा है। तो ये भी क्वेश्चन भी, भी आई है, यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। देखते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन जो है वीवीआई क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण तिथि जो है क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन क्या है? विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है 15 मार्च को मनाया जाता है। कब? 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। वर्ष 2023 के लिए विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस का जो थीम था, विषय था क्या है? हरित ऊर्जा संक्रमण के माध्यम से उपभोक्ताओं को सशक्त बनाना है। सब, सब्जेक्ट इसका क्या है, थीम क्या है? हरित ऊर्जा संक्रमण के, संक्रमण के माध्यम से उपभोक्ताओं को सशक्त बनाना ही ए, मतलब विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस का थीम है। और कब मनाया गया है? 15 मार्च को मनाया गया है। तो ये भी याद रखें, कब मनाया गया है? 15 मार्च को मनाया गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन जो है करंट अफेयर का महत्वपूर्ण है। जितना भी क्लास अभी रेगुलर आएगा या अपलोड कर दिया गया है तो आप लोग यहाँ से देख के तैयारी को बेहतर बनाइए। और क्या करना है, Study with Crazy Guru channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।